नमश्कार दोस्तों मैं हूँ योगिता स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल बोल्ड स्काई में बालो में आने वाला पसीना सिर्फ बद्बू ही नहीं देता बलकि ये डांडरिफ और हैर फॉल का भी कारण बनता है गर्मियों का मौसम है और ऐसे में पसीना आना एक आम बात है मगर अत्याधिक पसीना आना मुसीबत का कारण बन सकता है विशेश रूप से आपके बालो के लिए यदि आपकी स्कैल्प पे पसीना आ रहा है तो ये आपके बालो को गंदा कर सकता है उन्हें चिट-चिपा बना सकता है और आपकी है स्टाइलिंग को खराब कर सकता है क्यों आता है स्कैल्प में पसीना? अत्याधिक पसीना हाइपर हाइड्रोलिसिस के लक्षन होते हैं ये शरीर पर कहीं भी हो सकता है और स्कैल्प सबसे अधिक प्रभावेच छेतरों में से एक है जब हाइपर हाइड्रोलिसिस का कोई स्पष्ट कारण नहीं होता तो ये से प्रात्मिक हाइपर हाइड्रोलिसिस के रूप में जाना जाता है क्या आप जानते हैं कि बालो में मौझूद पसीना हैर लॉस का कारण बन सकता है पसीने में नमक होता है जो बालो के लिए नुकसान तायक हो सकता है आइए जानते हैं कि पसीना कैसे करता है आपके बालो को डामेज आगे के बालो को करता है कम ज़ाधा पसीना आने के कारण बालों में salt की मातरा भी अधिक होती है इसे scalp में dryness और बाल जढने की समस्या हो सकती है बाल हो सकते हैं oily कई बार ज़ाधा पसीना आने के बार लोग नहा लेते हैं या फिर शैंपू कर लेते हैं लेकिन पाकमान में मौजूद नमी बालों को ज़्यादा देर तक प्रभावित किये बगेर नहीं रह सकती। इसलिए कितने भी अच्छे शैंपू का आपने इस्तमाल किया हो, इसके बावजूद भी बाल ओईली ही नजर आते हैं। बेजान हो जाते हैं बाल, जदा पसीने और ओली हेर से छुटकारा पाने के रियेक्सर लोग हर दूसरे तीसरे शैंपू कर लेते हैं। लेकिन युक्त शैंपू की अधिक्तम का परभाव भी बालो पर पढ़ता है। इससे बालों से चमक गायब हो जाती है और साथ ही इससे बाल बेजान भी हो जाते हैं। खुझली के हो सकते हैं शिकार, जब बाल में पसीना जादा हो जाता है तो इसके कारण धूल-मिट्टी के बालों में चिपकने की समभावना भी बढ़ जाती है। ये गंदगी बालों में खुजली का कारण बन सकते हैं, इसके अलावा स्कैल्फ में पोर्स मोजूद होते हैं, पसीने के कारण बुबी ब्लॉक हो जाते हैं, पर्याप्त ऑक्सिजन नहीं पहुँचने पर बालों में खुजली होती है, साथ ही बाल जढने के समस्या भी हो सकत तो दोस्तो आज के इस वीडियो में इतना ही उमीद करती हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा, हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें